तो दोस्तों, कुछ दिन पहले मैं आप लोगों को एक वीडियो के माध्यम से बताया था कि किस तरीके से काटसा के ऊपर भारत को अमेरिका के तरफ से वेबर देने के खबरों के बाद अब भारत द्वारा F A eighteen एयरक्राफ्टों को खरीदने के संभावनाओं को बढ़ जाने की बात को लेकर भी चर्चा किया जा रहा है। और दूसरी तरफ ये भी बताया जा रहा है कि शायद भारत के द्वारा अपने नौसेना के लिए अमेरिका के F A eighteen super hornet block three एयरक्राफ्टों को चुना जाए, जबकि एयरफोर्स के लिए भारत राफेल के साथ ही आगे बढ़ेगा। दोस्तों, एक तरफ जहाँ पे नेवी के लिए F A eighteen super hornet aircraft को चुनने के ऊपर चर्चा हो रहा है, तो वहीं पे अब एक बड़ा सवाल बना हुआ है कि अगर F A eighteen super hornet aircraft को Indian Navy के द्वारा चुना जाता है तो क्या इस एयरक्राफ्ट का इस्तेमाल Indian Navy अपने नवीनतम aircraft carrier I N S Vikrant के साथ साथ पुराने aircraft carrier I N S Vikramaditya के ऊपर भी कर सकेगा। दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि क्या नेवी आने वाले समय में अपने ये नया कैरियर बेस्ड फाइटर एयरक्राफ्ट को रशियन ओरिजिन विक्रमादित्य के ऊपर भी Deploy करने जा रहा है। तो डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। तो दोस्तों, हाल ही में जब काटसा के वेबर देने के खबर आया तब से ही F A eighteen एयरक्राफ्टों को इंडिया के द्वारा चुने जाने के खबर को भी काफी अधिक महत्व दिया जाने लगा। दोस्तों, एक तरफ तो चर्चा में यह भी बना हुआ है कि शायद भारत के द्वारा F A eighteen super hornet एयरक्राफ्टों को अपने नेवी के बेड़े के लिए खरीदा जाए, पर वहीं पे सवाल ये भी बना हुआ है कि क्या ये Indian Navy के दोनों एयरक्राफ्ट कैरियरों की आवश्यकताओं को पूरा कर सकता है। दोस्तों, फिलहाल अगर देखा जाए तो Indian Navy के पास एक operational aircraft carrier I N S Vikramaditya है, जो कि सोवियत कीव क्लास के एयरक्राफ्ट कैरियर है और रशिया से भारत के द्वारा इसे खरीदा गया था। इस एयरक्राफ्ट कैरियर के कैरियर विंग के रूप में Indian Navy के द्वारा मिग ट्वेंटी नाइन के और के you we series के एयरक्राफ्टों का इस्तेमाल हो रहा है। और दूसरी तरफ पंद्रह अगस्त के दिन संभावित भारत को अपना पहला indigenous aircraft carrier I N S Vikrant मिले। रिपोर्ट के मुताबिक इस एयरक्राफ्ट कैरियर को भी मिग ट्वेंटी नाइन के और के you we एयरक्राफ्टों से ही लैस करते हुए ऑपरेशनल किया जाएगा, लेकिन Indian Navy के द्वारा जल्द से जल्द इसके लिए एक कैरियर विंग को तलाशा जा रहा है और इसी वजह से ही ये multi role carrier based fighter एयरक्राफ्टों को लेके Indian Navy के तरफ से काम किया जा रहा है। हालांकि दोस्तों, अगर नेवी के बेड़े के मिग ट्वेंटी नाइन एयरक्राफ्टों को देखा जाए तो इन एयरक्राफ्टों के रिप्लेसमेंट के लिए हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड और एरोनॉटिकल डेवलपमेंट एजेंसी के तरफ से twin engine deck based fighter एयरक्राफ्टों का निर्माण किया जा रहा है। और आपके जानकारी के लिए बता दूं कि ये जो एयरक्राफ्ट है ये साल दो हजार तीस इकतीस के दरमियान Indian Navy के बेड़े में शामिल हो सकता है और साल दो हजार चौंतीस से इन एयरक्राफ्टों के द्वारा ही मिग ट्वेंटी नाइन एयरक्राफ्टों को रिप्लेस किया जाएगा। अब दोस्तों, मिग ट्वेंटी नाइन एयरक्राफ्टों के जगह में I N S Vikramaditya के ऊपर अन्य एयरक्राफ्टों को लाने के लिए कम से कम साल दो हजार तीस तक इंतजार करना पड़ेगा। पर इस दरमियान जो नया एयरक्राफ्टों को I N S Vikrant के लिए खरीदा जा रहा है, क्या उन एयरक्राफ्टों का इस्तेमाल विक्रमादित्य के ऊपर भी हो सकेगा? हालांकि दोस्तों, इसे लेके Boeing का कहना है कि F A eighteen super hornet एयरक्राफ्टों को कैरियर ऑपरेशन के लिए ही निर्माण किया गया है और ये I N S Vikramaditya और I N S Vikrant के लिए कॉम्प्लीमेंट के रूप में इस्तेमाल हो सकेगा। दोस्तों, Boeing के तरफ से बुधवार के दिन एक बहुत बड़ा स्टेटमेंट जारी करते हुए बताया गया है कि F A eighteen super hornet aircraft ने हाल ही में ही Goa में शोर बेस्ड फैसिलिटी से अपने टेस्ट को संपूर्ण किया है और ये एक तरीके से Boeing कंपनी के तरफ से अपने कैपेबिलिटी को reinforced भी करना है और ये दर्शाना है कि F A eighteen super hornet किस तरीके से केवल मात्र एयरक्राफ्ट कैरियरों के लिए ही बना हुआ है। दोस्तों, यहाँ पे कैपेबिलिटी reinforced के सिंपल मतलब आप इससे अंदाजा लगा सकते हैं कि Boeing का कहना है कि ये जो एयरक्राफ्ट कैरियर है ये कैटापुल्ट लॉन्चिंग के अलावा ski-jump से भी ऑपरेट करने में सक्षम है। कंपनी का ये भी कहना है कि उनके carrier base F A eighteen super hornet block three aircraft फिलहाल फ्रांस के राफेल मरीन मतलब राफेल एम के सामना कर रहा है और इस टेस्ट में खाली ski-jump से ही ऑपरेट करना नहीं दिखाया गया, बल्कि इसके अलावा roll in and fly in को भी परफॉर्म किया गया। दोस्तों, Boeing कंपनी की तरफ से ये भी बताया गया है कि इस परफॉर्मेंस के दरमियान एयरक्राफ्टों के द्वारा कई तरीके के वेट को लेके भी उड़ान भरा गया, जिनमें air to air, air to ground हथियार भी शामिल था, जो एक तरीके से Indian Navy के आवश्यकताओं को पूरा करने के अलावा Boeing कंपनी का ये भी दावा है कि ये कैपेसिटी राफेल एम के मुकाबले में अधिक है। पर दोस्तों, Boeing कंपनी की तरफ से जब एयरक्राफ्ट को लेके बताया गया कि F A eighteen संपूर्ण रूप से एयरक्राफ्ट कैरियरों के लिए ही निर्माण किया गया है और ये Indian Navy के लिए एयरक्राफ्ट कैरियर के कॉम्प्लीमेंट के रूप में खास करके INS Vikrant और विक्रमादित्य दोनों के लिए इस्तेमाल हो सकता है, तो वहीं पे सवाल सबसे अधिक उठ रहा है। हालांकि दोस्तों, अगर देखा जाए तो F A eighteen super hornet अगर ski-jump से ऑपरेट करने का अपने कैपेबिलिटी को संपूर्ण रूप से दर्शाया तो इसका सिंपल मतलब ये है कि ये ski-jump वाले किसी भी तरीके के एयरक्राफ्ट कैरियर के ऊपर इस्तेमाल हो सकता है। दूसरी तरफ अगर Indian Navy के INS Vikrant और INS Vikramaditya दोनों एयरक्राफ्ट कैरियरों को देखा जाए तो लगभग लगभग इन दोनों में ही सेम टाइप के ski-jump का इस्तेमाल हुआ है। INS Vikrant के अगर लंबाई को देखा जाए तो ये करीब करीब 262 मीटर है, जबकि चौड़ाई करीबन 62 मीटर है। तो वहीं पे INS Vikramaditya की अगर लंबाई को देखा जाए तो करीबन 284 मीटर है और चौड़ाई करीबन 61 मीटर है। मतलब लंबाई में दोनों एयरक्राफ्ट कैरियरों में फर्क तो है, लेकिन अगर टेक ऑफ के रैंप को देखा जाए या फिर कहे तो टेक ऑफ के लिए जो लेंथ का इस्तेमाल दोनों एयरक्राफ्ट कैरियरों पे किया जाता है उसे देखा जाए तो ये लगभग लगभग एक ही बराबर है और दोनों के ski-jump के आकार या फिर कहे तो डिजाइन लगभग बराबर है। इसका सिंपल मतलब ये है कि अगर किसी एक एयरक्राफ्ट कैरियर के ऊपर से एक टाइप के जहाज का इस्तेमाल हो सकता है तो ऑब्वियसली वो दूसरे एयरक्राफ्ट कैरियर के ऊपर भी इस्तेमाल हो सकता है। दूसरी तरफ दोस्तों, आपके जानकारी के लिए बता दूं कि मिग 29 एयरक्राफ्टों के सहारे ही विक्रांत के कमीशन का तैयारी किया जा रहा है और कैरियर के ऊपर डेक टेस्ट के लिए भी या फिर कहे तो ट्रायल के लिए भी मिग 29 एयरक्राफ्टों का इस्तेमाल किया गया है, जो कि INS Vikramaditya के ऊपर भी इस्तेमाल होता है। और दोनों एयरक्राफ्ट कैरियरों के ऊपर अगर एक टाइप का एयरक्राफ्ट मतलब मिग 29 इस्तेमाल हो रहा है तो सिंपल मतलब यह है कि F A eighteen अगर विक्रांत के ऊपर इस्तेमाल होगा तो ऑब्वियसली विक्रमादित्य के ऊपर भी इस्तेमाल हो सकेगा। पर सवाल यह है कि क्या अमेरिका की तरफ से इस तरीके के परमिशन दिया जाएगा। बेसिकली अगर दोस्तों देखा जाए तो यहाँ पे खाली अमेरिका नहीं बल्कि रशिया का भी एक बाधा हो सकता है, क्योंकि दोनों देश फिलहाल एक दूसरे के विपक्ष में इतना मुखर हो चुका है कि एक दूसरे के किसी भी चीजों को शायद ही ये दोनों सहन करे। फिलहाल के कंडीशन में दोनों देशों को एक प्लेटफॉर्म पे लाने का सोचना ही गलत होगा और अगर ये एक्सपेक्ट किया जाए कि दोनों देशों के हथियारों को कॉम्बाइन करके भारत इस्तेमाल करेगा तो दोस्तों ये एक्सपेक्टेशन रखना भी फिलहाल सही नहीं होगा। दोस्तों सिंपल बात यह है कि अगर F A eighteen super hornet aircraft Vikramaditya के ऊपर इस्तेमाल हो भी सकता है, तब भी शायद ही अमेरिकी गवर्नमेंट की तरफ से विक्रमादित्य एयरक्राफ्ट कैरियर के ऊपर F A eighteen super hornet के इस्तेमाल का अनुमति दिया जाए। दूसरी तरफ अगर अमेरिका अनुमति देता भी है तो भी शायद ही रशिया के तरफ से अपने एयरक्राफ्ट कैरियर के ऊपर F A eighteen super hornet एयरक्राफ्टों को इस्तेमाल करने का अनुमति दिया जाए। ऐसे में अगर संभव भी है तो भी कई तरीके के डिप्लोमेटिक परेशानी और या फिर कह तो कई तरीके के मतभेद होने के कारण शायद ही इन दोनों हथियारों को कभी भविष्य में कॉम्बाइन किया जा सके। हालांकि दोस्तों इसका मतलब ये नहीं कि अगर F A eighteen super hornet aircraft के जगह में अगर Indian Navy के द्वारा राफेल एम को चुना जाता है तो इसका इस्तेमाल दोनों एयरक्राफ्ट कैरियरों के ऊपर हो सकेगा। फिलहाल यूक्रेन और रशिया के इस लड़ाई के कारण संपूर्ण यूरोप यूक्रेन के खिलाफ हो चुका है और ऐसे में जिस तरीके से अमेरिका के लिए अपने एयरक्राफ्ट का इस्तेमाल का अनुमति रशियन एयरक्राफ्ट कैरियर के ऊपर देना लगभग इम्पॉसिबल है, तो वहीं पे फ्रांस के लिए भी शायद ऐसा ही हो, क्योंकि फ्रांस भी फिलहाल यूक्रेन के पक्ष में है और एक तरीके से रशिया के विपक्ष वाला गठबंधन में है। दूसरी तरफ दोस्तों अगर देखा जाए तो ये अगर कुछ साल पहले सोचा जाता, मतलब क्राइमिया क्राइसिस के पहले, मतलब साल 2014 से पहले सोचा जाता, तो एक तरीके से पॉसिबल भी हो सकता था, क्योंकि उस दरमियान रशिया और फ्रांस के बीच में रिश्ता काफी मजबूत था और इवन रशिया के द्वारा भी फ्रांस के हथियारों को अपने बेड़े के लिए खरीदा जा रहा था, जिनमें मिस्ट्रल क्लास हेलीकॉप्टर कैरियर भी शामिल था। हालांकि दोस्तों इस तरीके के बाधा भारत के लिए तभी दूर करना पॉसिबल होगा जब भारत की तरफ से प्रॉपरली कोई carrier based multi role fighter aircraft का डेवलपमेंट किया जा सके। फिलहाल Bharat carrier based multi role fighter aircraft के डेवलपमेंट के ऊपर जोर दे रहा है और अपने नेवल एलसीए के बेस पे twin engine deck based fighter aircraft का निर्माण भी कर रहा है। हाल फिलहाल में ही ईस्टर्न नेवल कमांड के flag officer commander in chief vice admiral Vishwajit Dasgupta के तरफ से जब हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड और एडीए के विजिट किया गया, तब उनके सामने twin engine deck based fighter एयरक्राफ्टों के प्रोजेक्ट को लेकर क्या प्रोग्रेस हो रहा है उसका जानकारी दिया गया। हालांकि इसके अलावा उनके सामने एलसीए नेवी एनपी फाइव मतलब नेवल प्रोटोटाइप फाइव का भी जिक्र किया गया, जो basically twin engine deck based fighter aircraft के प्रोजेक्ट के लिए टेक्नोलॉजी डेमोन्स्ट्रेशन के रूप में इस्तेमाल हो रहा है और एयरक्राफ्टों के कंपोनेंटों के वैलिडेशन के लिए भी इस्तेमाल हो रहा है। तो कुल मिला के भारत के द्वारा twin engine deck based fighter एयरक्राफ्टों का निर्माण के बाद इस फाइटर जेट का इस्तेमाल दोनों ही एयरक्राफ्ट कैरियर मतलब INS Vikrant और INS Vikramaditya दोनों के ऊपर ही किया जाएगा। इवन भारत जो भविष्य के एयरक्राफ्ट कैरियर मतलब I S C to या फिर कहे तो आईएनएस विशाल का निर्माण करेगा, उसमें भी इसी फाइटर जेट का इस्तेमाल होगा। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।